रिंकू सिंग T20 वर्ल कप में सेलेक्ट क्यों नहीं हुए? BCCI चीफ सेलेक्टर अजीत अगरकर और इंडिन टीम के कैप्टन रोई शर्मा ने इसके पीछे का रेजन रिवील किया जी हाँ दोस्तों एक recent press conference में after announcing T20 वर्ल कप स्कॉर्ट जब एक सवाल पूछा गया तो सबसे पहले अजीत अगरकर ने बोला ये सबसे toughest decision था जो हमने discuss किया रिंकू सिंग ने कुछ भी गलत नहीं किया है ना ही शुबमन गिल ने किया था ये सिर्फ चीज combination के उपर थी हम अभी भी sure नहीं है that कैसी conditions हमें वहां मिलेंगी तो हमें try करना था that हमारे पास bowling में enough options हो रिंकू सिंग की इसमें कोई भी गलती नहीं है It's more about the combination हमने सोचा कि हमें extra bowling options डालने चाहिए ताकि वो options handy बन जाये going forward in the tournament उनके लिए ये बहुत tough चीज है but at the end of the day हम सिर्फ 15 खिलाड़ी ले सकते हैं आपको दोस्तों क्या लगता है क्या रिंकू सिंग का selection होना चाहिए था या नहीं comment करके ज़रूर बिताना